पुश्कार दोस्तों आप सुब का हमारे चैनल में स्वागत आईए बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी कल कहा काम काज कर सकता है हमारी प्लानिंग क्या थी तो दोस्तों कल क्लियरली हमारे उपर की साइड के ही टारगेट थे और ये वाला एक लैवल मैंने आप खेंज ली थी आप भी यानिक इसको जरूर खेंज ले उपर का टॉप है जो आपका एक जनवरी का है उसके बाद में यह आकलके हैं तो यहां से इसके उपर यानिकी फर्दर अब निकलेगा तो डेफिनेटली आपके उपर की साइड में मूव देगा अब नीचे में भी हम कह सकते हो छोटा सा इसकी विक की यानिकी नीचे की साइड है बोडी भी बहुत छोटी है तो यह एक बहुत तकड़ा यानिकी एक सपोर्ट है मार्केट में यह जैसे क्रिश्चन का जो साइन होता है जीजस वाला इसी तरह की यह कैंडल है और इसका यानिकी सपोर्ट देख लिका था कि यह एक range बन गई है आपकी यहां से जैसे इस range को market तोड़ता है तो हम एक बाहे की position में उपर की side बैठेंगे अब यहां पर देखो जब market खुलाई उपर और फिर एक lower low बनाया तो यहां पर आप उपर के level पर selling कर सकते थे यहां फिर जैसे यह वाला level तोड़ता है तो यहां से भी मतलब 48,050 का level भी अगर तोड़ता है तो नीचे में 500-200 point के लिए अगर आप देखो तो exact 200 point 840 तक market ने आपको नीचे की side में भी trade दिया तो दोस्तों कल का जो session था Friday का session रहता है तो उसमें volatility कम रहती है तो उस वज़े से मैं भी हैने के टेलिग्राम में आप लोगों के लिए कोई trades अपडेट नहीं करता इवन कुछ कई बार मैं भी ignore कर देता हूं तो उस वज़े से क्या है कि normally हमें trade नहीं करनी चाहिए इस दिन क्योंकि इसके अंदर सबसे बड़ी समझ्चा यह रहती है कि volumes नहीं रहते हैं तो अब निफ्टी का यह दोस्तों मैं इस तरह की एक triangle pattern अपन इसको बना सकते हैं यहां से या तो इसकी इस range को बहार निकले तो तो ही निफ्टी के अंदर entry करें otherwise इसके अंदर आप trap ह हो जाओगे time decay का loss या जो भी है सारी की सारी समझ्चे हो जाएगी तो चलिए बात करते हैं निफ्टी के अंदर यह मंडे को अगर यह वाला point देखो यह यहां का high है यह high उपर की side निकालेगा तो buy की side में बैठा जा सकता है या फिर अगर जैसे market यहां आता है और यहां से reject होता है कोई उपर के level पे negative candle या negative pattern अगर बनाता है या lower low बनाना शुरू करता है तो एक उपर के level पे इस point पे यह high point है high point कितना है 2750 2750 के नीचे हम put की position में बैठेंगे तो कल भी यह निकी एक trade 2750 के आसपास हम selling का plan कर सकते हैं यह देखा होगा तो यहां पे यह निकी अगर शांदार किसी ने sell का plan किया हो तो शांदार आपको नीचे तक बढ़िया target मिले तो अब overall यह वाला level है इसके उपर buy की side रहेंगे और यह वाला level है यह level है करीबन 21600 का इसके नीचे put की position में अब यहां पे है 21000 इसके बीच में आ जाता है 2680 अब 2680 से अगर आप buy में भी बैठोगे तो भी यह नहीं यहां पे आपको थोड़ा सा ही gain मिलेगा यहां से sell में भी बैठोगे तो यह triangle का maybe इस दो point touch है तो इस triangle का support लेके market upside चला जाएगा तो यह triangle है या तो इसको इसको पूरी तरह बाहर निकलने दे मतलब 27750 के उपर निकलने दे या 2600 के नीचे निकलने दे तो best trade आपके लिए 75-80 point के आसपास की या 100 point तक की आपको एक शांदा trade मिल सकती है उपर की side और नीचे की side या फिर अगर market इस range के अंदर time pass करता है तो full ignore है या फिर यहां पे sell का plan किया जा सकता है और नीचे इस point पे buy का plan किया जा सकता है तो दोनों simple 3-4 तरह की trade आपको मैंने बता दी है अब है दोस्तो gap of gap down gap अगर खुलता है यहां से reject होता है तो sell का plan और यहां से higher high बनाके निकलता है तो buy की position में बै अब यहां से यह वाला level तोड़ता है उपर के level पे यहां से reject होता है मतलब 21,750 के आसपास अगर निफ्टी reject होता है तो एक नीचे की side की trade नीचे की side में 1500-200 point के लिए ली जा सकती है तो overall gap of gap down में भी same है तो वहां तक हम trade कर सकते हैं तो अब बात कर लेते हैं bank nifty bank nifty में भी यह किसी तरह की trend line आप खेंच सकते हैं बाकायता शांदा trend line आपके लिए भी बंती हूँ नजर आ रही है तो यह trend line ज़रूर खेंच लें तो यह rejection point आप bank nifty का identify कर सकते हैं यह उपर की side में यह rejection हो गया और नीचे की side में अगर आप देखोगे तो यहां से इस trend line से अगर इस triangle के अंदर बैठा हुआ है अब bullish निकलता है या bearish तो यह simple सा है हमारा तो उपर की side में buy की position आप fresh buy अगर आप करना है तो यह तो जैसे top निकालता है मतलब 48400 के उपर निकले तो buy की position में बैठेंगे या फिर 48800 तो 47800 के नीचे put की position या फिर यहां पर अगर मिले तो इस trend line के पास में support ले तो buy की side में बैठ सकते हैं उपर में 200 point के लिए target रखें मतलब अगर यह वाला point अगर आपका आता है 47900 तो 48150 तक के लिए buy की position और 480050 भी आपका एक शांदार resistance और support का काम करेगा मतलब अगर market यह 480050 के उपर है तो support का का काम करेगा और यह इसके नीचे है तो फिर एक resistance का काम करेगा तो यहां पर है market हाल फिलाल 4890 के पास में है तो कल की opening important है अगर opening नीचे की side होती है 4800 की तरफ जाता है तो 4880 का यह 4150 का SL लगा के नीचे की side में put की position बनाई जा सकती है नीचे में कहां तक 47850 तक के लिए 800-850 तक के लिए नीचे में put की position बनाई जा सकती है और अगर यह वाला level या SL हीट होता है तो फिर हमारी position convert करके बाई side में कर सकते हैं अब दोस्तो gap up और gap down gap अगर होता है 48300 के आसपास होता है या फिर इस point के आसपास होता है यह वाला level जैसे कि यह level आ रहा है करीबन 48270 का तो उपर के level पर rejection अगर आपको identify हो या फिर यह history castle अगर market gap up होता है 48800 के आसपास 48400 के आसपास अगर होता है तो यहां पर अगर कोई rejection candle identify होती है तो sell का plan किया जा सकता है और अगर इसको level को निकालता है तो definitely buy और 48800 तक के target हम जैसे पहले भी बता कि गए हुए है तो यहां तक की तरफ market आपका bank nifty जाने के लिए फिर त जाता है तो immediately selling का कर सकते है या फिर जैसे इसी के पास में होता है खुलता है gap up भी अगर होता है तो भी हैने की trend line के आसपास आता है यह previous high second high है तो यहां को अगर उसको उपर की side में निकलता है तो यहां पर भी selling का plan किया जा सकता है नीचे में यह trend line support का का काम करेगी तो आप लोगों को अच्छा लगा लाइक सब्सक्राइब जरू करें थैंक यू